Hello everyone, I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ NCL OBC certificate के बारे में। NCL OBC certificate का क्या मतलब है, किसको ये इशू होता है और इसको कैसे बनवाया जा सकता है। तो सबसे पहले देख लेते हैं NCL का मतलब क्या है। NCL का मतलब होता है नॉन क्रीमी लेयर। ऐसे ओबीसी कैंडिडेट्स जिनकी एनुअल इनकम आठ लाख या उससे कम है वो आपके NCL OBC की कैटेगरी में आते हैं। अब जो आपकी इनकम काउंट होती है वो आपके फादर के अकॉर्डिंग काउंट होती है, ठीक है। तो ऐसे लोग जिनके फादर की एनुअल इनकम आठ लाख या उससे कम है वो आपके NCL OBC non creamy layer OBC की कैटेगरी में आते हैं। जिनकी इनकम आठ लाख से ज़्यादा है वो सीएल की कैटेगरी में आते हैं, क्रीमी लेयर की कैटेगरी में आते हैं। काफ़ी जगहों पे जो ओबीसी कैंडिडेट NCL कैटेगरी से बिलोंग करते हैं केवल उन्हीं को रिजर्वेशन का फ़ायदा मिलता है। जो सीएल कैटेगरी क्रीमी लेयर की कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनको रिजर्वेशन का फ़ायदा नहीं मिलता। अब NCL Certificate और ओबीसी कास्ट सर्टिफिकेट में डिफरेंस क्या होता है? तो काफ़ी स्टेट्स तो ऐसी हैं जो अलग से NCL non creamy layer OBC certificate को इशू करती हैं, लेकिन काफ़ी स्टेट्स ऐसी हैं जो अलग से NCL non creamy layer OBC का सर्टिफिकेट इशू नहीं करती हैं, ठीक है। तो जिन स्टेट्स में अलग से इशू किया जाता है NCL Certificate, वहाँ तो ये दोनों सर्टिफिकेट अलग अलग हो जाते हैं, कास्ट सर्टिफिकेट और NCL Certificate. बट जिन स्टेट्स में NCL Certificate अलग से इशू नहीं होता वहाँ पे आपका जो ओबीसी कास्ट सर्टिफिकेट है वही आपका NCL OBC Certificate की तरह काम करता है। अब मैं कुछ स्टेट्स के आपको एग्जाम्पल देकर बताता हूँ। जैसे आपका ये दिल्ली का है, रेवेन्यू दिल्ली की वेबसाइट है, इसमें आपका ये ओबीसी सर्टिफिकेट अप्लाई करने के लिए भी ऑप्शन है और इसमें आपका यहाँ पे ये नॉन क्रीमी लेयर भी अप्लाई करने का ऑप्शन है। मतलब आपका यहाँ पे ओबीसी सर्टिफिकेट भी बनता है और ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर का ओबीसी NCL का अलग से सर्टिफिकेट बनता है। तो ऐसे स्टेट से जो लोग बिलोंग करते हैं उनके लिए तो दोनों सर्टिफिकेट अलग अलग होते हैं और जिसकी जहाँ ज़रूरत होती है वो लोग वो यूज करते हैं।
इसको बनवाने का तरीका ये है, जैसे आप अपना कास्ट सर्टिफिकेट, इनकम सर्टिफिकेट बनवाते हैं, चाहे आप ऑनलाइन अप्लाई करते हो चाहे ऑफलाइन मोड में बनवाते हो, तो उसी तरीके से आप इसको अप्लाई कीजिए, बाकी सर्टिफिकेट्स की तरह ये भी आपका बन जाएगा।
अब यूपी जैसे कुछ स्टेट्स हैं जो अलग से NCL Certificate को इशू नहीं करते, तो ये देखिए यूपी गवर्नमेंट की ई साथी वेबसाइट है, इस पर जब आप जाएंगे अप्लाई करने के लिए सर्टिफिकेट का, तो यहाँ पे आपको आयुष प्रमाण पत्र मिलेगा, निवास प्रमाण पत्र मिलेगा, जाति प्रमाण पत्र मिलेगा, दिव्यांग, जन्म, मृत्यु, यहाँ पे आपको कहीं भी NCL का ऑप्शन नहीं मिलेगा, ठीक है। तो यूपी स्टेट्स है या इसी टाइप के और भी स्टेट हैं जो आपके NCL Certificate अलग से इशू नहीं करते, और दिल्ली जैसे सब कुछ स्टेट हैं जो अलग से NCL Certificate इशू करते हैं। अब क्वेश्चन ये है कि जो स्टेट अलग से NCL Certificate इशू करते हैं उनका तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, कहीं ज़रूरत है वो लोग उसको शो कर देंगे। बट जो स्टेट अलग से NCL Certificate इशू नहीं करते तो वो NCL Certificate कहाँ से लाएंगे? तो उनका जो OBC Certificate है वही NCL Certificate का काम करता है। फॉर एग्जांपल के लिए यूपी का कास्ट सर्टिफिकेट का एक फॉर्मेट है, इसमें आप देखिए आपका यहाँ पे मेंशन है कि पिता की निरंतर तीन वर्षों की अवधि के लिए सकल वार्षिक आय आठ लाख रुपए या इससे अधिक नहीं है, ठीक है। तो इसमें क्या है, इन्होंने जो NCL की लिमिट है आठ लाख वो उन्होंने इसमें मेंशन कर दी है, ठीक है। तो इनका जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो आपका OBC NCL certificate plus OBC caste certificate दोनों की दोनों का ही काम करता है। आपको अलग से NCL Certificate की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपको कहीं NCL Certificate लगाना है तो वहाँ पे आप अपना ये ओबीसी कैटेगरी का सर्टिफिकेट ही लगाएंगे। जहाँ भी आपको डिटेल्स फिल करनी है NCL Certificate की, वहाँ पे आप अपने ओबीसी की सर्टिफिकेट की डिटेल्स ही फिल करेंगे। अब क्वेश्चन ये है कि कुछ स्टेट ऐसे हैं जो अलग से NCL Certificate भी इशू नहीं करते और उनके कास्ट सर्टिफिकेट के भी पे भी कुछ इनकम का मेंशन नहीं है। तो वहाँ का सोल्यूशन ये है कि उनको फॉर्म कहीं वो अप्लाई कर रहे हैं मान लो किसी जॉब के लिए, तो NCL Certificate की जो डिटेल्स हैं वहाँ तो वो अपने कास्ट सर्टिफिकेट की ही डिटेल्स भरेंगे। ओबीसी के हैं तो ओबीसी कास्ट सर्टिफिकेट की डिटेल। अब जहाँ कहीं भी उन्हें ये प्रूफ करना है कि वो ओबीसी NCL की कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो वहाँ पे इसके साथ उन्हें अपना इनकम सर्टिफिकेट शो करना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल किसी ने अप्लाई किया किसी जॉब के लिए, उसने अप्लाई करते समय अपने ओबीसी सर्टिफिकेट के डिटेल्स को फिल किया, अब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का नंबर आया ज्वाइनिंग के टाइम, तो फिर उसको अपने ओबीसी कास्ट सर्टिफिकेट के साथ साथ अपना इनकम सर्टिफिकेट भी शो करना पड़ेगा, ये प्रूफ के लिए कि वो NCL कैटेगरी से बिलोंग करता है। तो तीन चीज़ें हैं, जो स्टेट अलग से इशू करते हैं उनको तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, जहां उनको NCL की डिटेल्स फिल करनी है वो आराम से फिल करेंगे। जो स्टेट अपने कास्ट सर्टिफिकेट में ही NCL की लिमिट को मेंशन करते हैं, इनकम की लिमिट को, फॉर एग्जांपल यूपी, वो अपने कास्ट सर्टिफिकेट की डिटेल्स ही अप्लाई करते समय कहीं भी फिल करेंगे, उनको अलग से NCL के लिए कोई प्रूफ की ज़रूरत नहीं है। और जो स्टेट्स अलग से ना ही NCL Certificate बनाते हैं और ना ही उसमें मेंशन करते हैं, उनके लिए अप्लाई करते समय तो कहीं भी अपने ओबीसी कास्ट सर्टिफिकेट की डिटेल्स भी फिल करनी है और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के टाइम पे उनका, उनको अपना इनकम सर्टिफिकेट भी शो करना पड़ सकता है। तो I hope आपको NCL OBC certificate से रिलेटेड सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। तो आप वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं, और पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना।